रथयात्रा आयोजन करने की अनुमति दे दी है। रथयात्रा के एक दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट का ये बड़ा फैसला आया है। आज केंद्र सरकार के सुप्रीम कोर्ट में रथयात्रा के पक्ष में अपना मत रखने के बाद ओडिशा सरकार ने इसका समर्थन किया। चीफ जस्टिस एसए बोबडे की अध्यक्षता में तीन जजों की बेंच ने ये फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा कि रथयात्रा में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए राज्य सरकार को एहतियाती कदम उठाने होंगे। इस बार कड़ी सुरक्षा के साथ भक्तों के योगदान के बिना रथयात्रा की रस्म पूरी की जाएगी। रथयात्रा से जुड़े सारे सेवायतों की कोविड टेस्टिंग भी कराई जाएगी। 18 तारीख को शीर्ष अदालत ने इस साल रथयात्रा बंद करने का निर्देश दिया था, जिसके बाद जगन्नाथ प्रेमियों के बीच निराशा फैल गई थी। इस मामले में कई पुनर्विचार याचिकाएं दायर हुई थीं। भगवान जगन्नाथ के मुसलमान भक्त आफ्ताब हुसैन ने सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दायर की थी। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने भी रथयात्रा आयोजन की अनुमति देने के लिए याचिका दायर की थी। आफ्ताब ने बीबीसी को कहा कि मैं पहले एक ओडिया हूँ, बाद में मुसलमान। भगवान जगन्नाथ ओडिशा के परिचय हैं। रथयात्रा बंद होने की खबर से मुझे पीड़ा पहुंची। मुझे लगा कि मुझे सुप्रीम कोर्ट को इस निर्णय का पुनर्विचार करने का अनुरोध करना चाहिए। मैं बहुत खुश हूं कि आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने रथयात्रा की अनुमति दे दी है। टेम्पल मैनेजिंग कमेटी के अध्यक्ष पुरी के गजपति महाराज दिव्य सिंह देव ने शनिवार को मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को एक चिट्ठी लिखी। उन्होंने लिखा कि श्री मंदिर के रिकॉर्ड ऑफ राइट के अनुसार टेम्पल मैनेजिंग कमेटी निर्धारित दिन को वार्षिक रथयात्रा का आयोजन करने के लिए बाध्य है। शंकराचार्य निश्चलानंद सरस्वती ने भी रथयात्रा आयोजन पर जोर दिया था। हर तरफ से बढ़ते हुए दबाव के बाद ओडिशा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि कोविड स्थिति को मद्देनजर रखते हुए एहतियाती कदम के साथ भक्तों की भागीदारी के बिना सिर्फ पुरी में रथयात्रा का आयोजन किया जा सकता है। इससे पहले ओडिशा सरकार ने कोर्ट को बताया था कि रथयात्रा में कुछ लाख लोग इकट्ठा होने की संभावना है, जिससे कोरोना संक्रमण फैलने की आशंका है। इस फैसले के बाद पुरी में खुशी का माहौल है। रविवार शाम तक तीनों रथ पूरी तरह तैयार हो चुके हैं और सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की जा रही है। टेम्पल मैनेजिंग कमेटी के अध्यक्ष गजपति महाराज दिव्य सिंह देव के साथ रथयात्रा की तैयारियों के बारे में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने फोन पर बात की है। पुरी के जिलापाल बलवंत सिंह और वरिष्ठ अधिकारियों के बीच रथयात्रा को लेकर अहम बैठक हुई है। जिलापाल ने मीडिया को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार रथयात्रा के लिए पुरी जिला प्रशासन पूरी तरह तैयार है। श्रीमंदिर से गुंडीचा मंदिर तक सड़क से दुकानों को हटाया जा चुका है। चीफ सेक्रेटरी असित त्रिपाठी और पुलिस डीजी अभय कई वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के साथ पुरी पहुंचकर रथयात्रा की तैयारियों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं।